hello friends, नमस्ते, आदाब, सत श्री अकाल। मैं हूं आपका दोस्त रॉबिन सिंह और दोस्तों आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा can can के बारे में। एक्चुअली can can क्या होता है और किस तरह इसे लगाया जाता है। दोस्तों can can जो होता है एक थोड़ा हार्ड नेट होता है और ये प्लास्टिक का बना होता है, ज़्यादा भी हार्ड नहीं होता, सॉफ्ट सी टाइप की एक नेट होती है। और इसे अक्सर अब हम लहंगे में या फिर जो फ्रॉक स्टाइल जो सूट होते हैं उनमें या फिर जो बेबी फ्रॉक होते हैं उनमें लगाया जाता है। और क्यों लगाया जाता है? एक्चुअली दोस्तों ज़्यादा बाउंस या फिर ज़्यादा घेर देखिए, इस वजह से इस can can का यूज़ किया जाता है। और दोस्तों कैसे लगाया जाता है can can को, शुरू करते हैं आज की वीडियो और सीख लेते हैं कुछ नया। तो फ्रेंड्स जैसा कि आप देख सकते हो ये मेरे पास एक लहंगा है, रेडीमेड लहंगा है और ये मेरे किसी कस्टमर का है और उन्होंने मुझे बोला कि भैया इसके अंदर लगानी है can can. तो दोस्तों मैं आपकी जानकारी के लिए बता देता हूँ, can can जो होती है, can can लगाने के तरीके काफ़ी सारे हैं, लेकिन मैं आपको सबसे आसान तरीका आज की वीडियो में बताने वाला हूँ। Can can लगाने के बाद इसका जो बाउंस है काफ़ी बड़ा हो जाएगा, यानी इसका जो फुलाव है जो है इसका घेर का काफ़ी बढ़ जाएगा। फिलहाल जो इसका घेरे की बात की जाए दोस्तों तो इसका घेर ज़्यादा बड़ा नहीं है, सिर्फ ये देखिए दो मीटर का घेर है, आप देख सकते हो उनतालीस इंच इसका टोटल घेर है। तो इस प्रकार से दोस्तों अब इसके अंदर जब can can लगाएंगे तो किस हिसाब से आपको लगानी है। सबसे पहले आपको ये देखिए साइड में जो सिलाई होती है इसके साथ अस्तर अटैच होता है। जब आप रेडीमेड कोई लहंगा लेते हो तो ये साइड की सिलाई आपको खोलनी पड़ती है, ये देखिए, जो कि मैंने पहले से ही खोल दी है साइड से, क्योंकि दोस्तों can can लगाने के लिए सिलाई को आपको खोलना पड़ेगा तो ही can can लग पाएगी। अब दूसरी बात, इसके अंदर can can की जो दूरी रखनी कितनी है, ये देखिए। Can can जब भी दोस्तों लगाई जाती है हमेशा can can इस तरीके से लगाई जाती है कि can can बिल्कुल नज़र ना आए। और इसके अंदर दोस्तों जब भी आपने can can लगानी है तो ये देखिए ये जो इसका अस्तर है, अस्तर और इसका जो अपर वाला पार्ट है, इन दोनों के बीच में can can को लगाना होता है। यहाँ से टोटल जो दूरी लेनी है आपको वो लेनी है पंद्रह इंच, ठीक है दोस्तों। और पंद्रह इंच जो इसमें आपको अंदर की तरफ निशान लगाना है, ये देखिए जो कि मैंने ऑलरेडी लगा रखा है, ये देखिए, क्योंकि can can हमेशा अंदर की तरफ लगेगी। इस पंद्रह इंच के निशान पर ही आपको पूरा सीधा इस प्रकार से, ये देखिए आप देख सकते हो ऊपर वाला जो निशान आपको दिख रहा है, इस ऊपर वाले निशान पर आपको लगानी है can can. ये देखिए अगर आप can can थोड़ा छोटा भी लगाना चाहते हो, ज़रूरी नहीं आपको पंद्रह इंच पे ही लगाना है, तो ये देखिए एक निशान मैंने नीचे भी लगा रखा है, आप चाहें तो नीचे भी can can को लगा सकते हो। तो लेकिन अच्छा बाउंस के लिए जब भी आपने कभी can can लगानी है लहंगे में तो पंद्रह इंच एक सफिशिएंट जो होती है लंबाई होती है। तो मैं आपको ये एडवाइस करूंगा पंद्रह इंच की दूरी पर आप can can को लगाएं। अब दोस्तों can can को कैसे लगाना है, आइए शुरू करते हैं आज की वीडियो। तो फ्रेंड्स ये देखिए यह है can can. Total इसका जो घेर दो मीटर है और मैंने can can जो लिए वो मैंने लिए पाँच मीटर, क्योंकि अगर दो मीटर ही लेंगे तो उसके अंदर can can के वो प्लेट्स बन नहीं पाएंगी। तो फ्रेंड्स किस प्रकार से आपको ये can can को अटैच करना है, ये देखिए यहाँ से लेकर यहाँ तक जो टोटल इसकी दूरी वो है पंद्रह इंच और ये जो can can है दोस्तों इसकी जो चौड़ाई वो है ज़्यादा, ये देखिए इसको मैंने डबल कर रखा है।
आप देखें टोटल इस प्रकार से ये तो है इसका सिंगल पार्ट, ठीक है। हमें can can को लगाना है डबल करके, क्योंकि सिंगल में इसका जो बाउंस वो बन नहीं पाएगा। और डबल करने के बाद भी दोस्तों इसकी जो चौड़ाई है हमें चाहिए पंद्रह इंच, लेकिन ये बीस इंच है। तो इसके लिए क्या करना होगा, हमें can can की जो लंबाई है उसको करना होगा कम। कैसे कम करना है, आप इसे इस प्रकार से यहाँ पर ये देखिए चौदह इंच है जो चौदह इंच आप लगा सकते हो, बिल्कुल ठीक रहेगा। तो चौदह इंच पे पहले आपको इसकी करनी है कटिंग। तो फ्रेंड्स ये देखिए can can की जो इसकी चौड़ाई थी काफ़ी ज़्यादा थी, अब इसकी मैंने कटिंग करके इसको डबल में इस प्रकार से आप देखें तो टोटल ये इसकी जो चौड़ाई बैठेगी वो बनेगी चौदह इंच। ये देखिए इस प्रकार से टोटल ये चौदह इंच की इसकी लंबाई है। और ये जो एक्स्ट्रा जो हमारा ये can can है इसको हम किसी और यूज़ में काम कर लेंगे। तो दोस्तों सबसे पहले आपको क्या करना है, इसकी चौड़ाई को हमने करना है सिंगल। टोटल पाँच मीटर ये मैंने can can ली है। तो सबसे पहले हम यहाँ पर एक सीधी सिलाई लगाएंगे ताकि हमें प्लेट्स लगाने में दिक्कत ना हो। तो पहले इस पर सीधी सिलाई एक लगा लेते हैं। तो फ्रेंड्स ये देखिए इस नेट को आपने इस प्रकार से डबल करते सीधी सिलाई लगानी है ताकि प्लेट्स लगाने में आपको दिक्कत ना हो। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हो कि ये जो नेट है इसको मैंने इस प्रकार से सिलाई लगानी है। पूरे में सिलाई लगाने के बाद ये देखिए इस प्रकार से सिंगल हो जाएगी। सिंगल होने में दोस्तों इसमें जो प्लेट्स लगाएंगे तो प्लेट्स लगाने में प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो सीधी सिलाई लगा लेते हैं पहले। तो फ्रेंड्स ये देखिए इस प्रकार से नेट को मैंने कर लिया है डबल। अब आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको लगानी है प्लेट्स। प्लेट्स कैसे लगानी है, ये देखिए इस प्रकार से इसको उठाना है और यहाँ पर आपको इस प्रकार से केवल इसमें अंदाजे से प्लेटें लगती हैं दोस्तों, कोई फिक्स फार्मूला इसका नहीं है। देखिए यहाँ पर लगभग आपको एक इंच की प्लेट लगानी है, फिर इसके साथ आपको फिर एक प्लेट लगानी है इस प्रकार से, और इस क्रम को आपने जारी रखना है। और ये प्लेट्स आपको इस तरीके से लगानी है कि ताकि पूरा का पूरा ये पाँच मीटर का जो can can है ये दो मीटर में एडजस्ट हो जाए। तो दोस्तों ये प्लेट्स कैसे लगेंगी, आइए चलते हैं मशीन पर। तो फ्रेंड्स ये देख सकते हो आप, इसमें जो मैं प्लेट्स लगा रहा हूँ इसको मैंने पहले can can को मैंने कर लिया है डबल। डबल करने से फ्रेंड्स क्या होता है कि इसकी जो बाउंस से ज़्यादा अच्छा बनता है और कैन भी जो है थोड़ी अच्छी इसमें गेटअप आता है। ये देखें इस प्रकार से आपको पास पास इसमें प्लेट्स लगानी है, गैप बिल्कुल बराबर बराबर रखना है। ये देखें।
आप देख सकते हो पाँच मीटर की can can को मैंने एडजस्ट करके इसको मैंने सिर्फ और सिर्फ दो मीटर में कन्वर्ट कर दिया है। आपको मैं नाप के भी दिखा देता हूँ दोस्तों। ये देखिए ये इस प्रकार से डबल है और मैं आपको टोटल इसको नाप के दिखाता हूँ कितने इंच की जो है ये can can मैंने एडजस्ट कर ली है। तो ये देखिए इस प्रकार से, एक मिनट, ये देखें टोटल ये है दोस्तों, ये आ रहा है इसका उनतालीस इंच, यानी डबल इसको करने के बाद अब ये इस प्रकार से लग चुकी है। अब फ्रेंड्स इसको लगाना बिल्कुल आसान है। आप देख सकते हो कितना बड़ा इसका जो बाउंसी जो है इसका घेर बन चुका है। इसको मैं थोड़ा सा आपको इस प्रकार से दिखाता हूँ। ये देखिए जब इसके अंदर पूरे घेरे के अंदर लगेगी तो इसका जो घेरे का जो फुलाव है अपने आप बढ़ जाएगा, क्योंकि प्लेट ऊपर की तरफ रहेंगी और इसका जो फुलान है नीचे की तरफ बढ़ जाएगा। अब दोस्तों इसको लगाना बिल्कुल आसान है। ये देखिए ये जो हमने मार्क लगाया था इस मार्क के ऊपर इसको इस प्रकार से आपने रखना है। ये देखिए वो बिल्कुल सिंपल तरीके से आपको एक सिलाई लगानी है। इस चीज़ का ध्यान रखना है कि आपको अंदर की तरफ इसको लगाना है। ये देखिए जो मैंने मार्क लगाया था, अब इसको सिलाई को कैसे लगाना है आइए चलते हैं मशीन पर। तो फ्रेंड्स अब देखिए जो मेन काम है वो इस प्रकार से आपको करना है। ऊपर वाला जो मेरा निशान है इसके ऊपर इसको आपने रखना है, क्योंकि प्लेटें हमने ऑलरेडी पहले इसमें लगाई ली हैं। बिल्कुल आसान तरीके से आपको सिंपल इसमें एक सिलाई लगानी है। ये देखिए सिलाई कैसे लगेगी। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हो कुल मिला के जो can can हमारी पूरी आ चुकी है, थोड़ी सी आगे से बढ़ चुकी है। तो बढ़ी हुई कैन को हम बाद में ये सिलाई लगाने के बाद काट लेंगे। तो फ्रेंड्स ये देखिए can can इसके अंदर है जो हमने लगा ली है। ये है इसका अस्तर, अस्तर के बीच में है कैन और इसके बाहर ये इसका अपर है। अब दोस्तों इसको ये आप देखिए साइड में इसको पहले हम बंद करेंगे, क्योंकि जब हम साइड की सिलाई खोली थी तो ही इस can can लगाई थी। अब जैसे ही इसका अस्तर खुला हुआ था इसे अस्तर को हमने इसी प्रकार से वापस इसमें बंद कर देना है। बहुत आसान तरीके से ये सिलाई लग जाएगी। और ये सिलाई लगाने के बाद दोस्तों उसके बाद जो भी आपके लहंगे की साइड की फिटिंग है उसे आप कर सकते हो। और फिटिंग करने के बाद दोस्तों ये can can आपकी जो है पहनने के लिए बिल्कुल तैयार है। एक बार इसको कंप्लीट करने के बाद मैं आपको फिर दिखाता हूँ इसका क्या फाइनल लुक आता है। तो फ्रेंड्स ये देखिए हमारी जो can can थी इसके अंदर हमने लगा ली है। और can can लगाने के बाद आप देख सकते हो ये इसका अपर है और ये can can है और इसके नीचे है अस्तर। ये देखिए दोस्तों इस तरह से can can लगाने के बाद काफ़ी इसके अंदर फुलान आ चुका है और पहनने के बाद बहुत ही अच्छा इसके अंदर लुक भी आएगा। तो फ्रेंड्स ये थी हमारी आज की वीडियो जिसमें मैंने आपको बताया कि can can कैसे लगाई जाती है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल पर पहली बार तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और हमें सपोर्ट करें। Thank you very much.